So guys, welcome to welcome to KCC study circle. Guys, मेरा नाम है प्रणकेश और मैं आपको आज कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा रिलेटेड एसबीआई। जब आप एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप करोगे तो इस चीज़ की बहुत ही गहराई से आपको बहुत ही प्रिसाइजली आपको ध्यान रख के फॉर्म को फिलअप करना पड़ेगा। सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो आप ज़रूर इसे सुनिए और देखिए, क्योंकि लास्ट टाइम में एसबीआई ने कुछ न्यू अपडेट लाए थे तो उसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट को प्रॉब्लम हुआ था। तो that's why मैं ये आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। देखो, एसबीआई हर साल कंडक्ट करता है SBI PO की एग्ज़ाम और एसबीआई असिस्टेंट की एग्ज़ाम। बस इस बार उन्होंने लेट कंडक्ट किया। लास्ट टाइम में एसबीआई का 2020 में एसबीआई ने दो हज़ार वैकेंसी निकाले थे, बट अभी थोड़ा सा उन्होंने, आप देखे होंगे रिक्रूटमेंट में, आप देखिए कि उनके वैकेंसी में थोड़ा सा उनका वैकेंसी में उन्होंने इंक्रीज हुआ है, उनके वैकेंसी में इंक्रीज हुआ है। देखो टोटल वैकेंसी अभी उनका आया है, उन्होंने टोटल वैकेंसी दिया है 2056, ठीक है। मतलब लास्ट टाइम के हिसाब से कंपैरिजन करोगे तो अभी की जो वैकेंसी है बड़ी है 56, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। जो भी एस्पिरेंट है बैंकिंग की प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। तो मैं कुछ बातें इंपॉर्टेंट आपको बताना चाहता हूँ, वो आप ज़रूर नोट कीजिए, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट टाइम की तरह गलती ना करें। तो आपको मैं बेसिकली सब कुछ बताऊंगा कि एग्जैक्टली क्या होता है एसबीआई में, कैसा की, कैसा किया जाता है फॉर्म, कहाँ से करोगे, कब करोगे और प्लानिंग करना। पहली बात तो एसबीआई एग्ज़ाम ये खुद में ही बहुत बड़ी एग्ज़ाम है। एसबीआई एग्ज़ाम ये खुद में ही बहुत बड़ी एग्ज़ाम है जो आपकी ज़िंदगी चेंज कर सकती है, ठीक है। ब्रांड है, आपको पता है। तो अभी आपके लिए आपका जो है एप्लीकेशन ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पाँच तारीख से स्टार्ट हो रहा है और पच्चीस तक रहेगा, और इसी दौरान आप पेमेंट भी कर सकते हो, चाहे ऑफलाइन भी कर सकते हो और ऑनलाइन भी कर सकते हो, ठीक है। तो टेंटेटिव डेट उन्होंने डिक्लेयर कर कर दी है कि आप एप्लीकेशन फॉर्म पाँच से पच्चीस के बीच में भर सकते हो इसी महीने में, और फीस भी आप पेमेंट भी कर सकते हो पाँच से दस के बीच में। उसके बाद आप आपकी जो प्रीमियम एग्ज़ाम है वो उसकी जो हॉल टिकट है वो नवंबर में आ जाएगा, फर्स्ट वीक में आया, सेकंड वीक में आ जाएगा। उसके बाद कुछ दिनों के बाद ही आपको एग्ज़ाम दिखाई देगा, नवंबर में ही दिखाई देगा या दिसंबर में, नवंबर या दिसंबर के बीच में लास्ट लास्ट एंडिंग में, नवंबर के लास्ट एंडिंग में या दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपको प्रीम प्रीएम की एग्जाम, फेज वन की एग्जाम दिखाई देगी। देन उसके बाद दस दस पंद्रह दिन के बाद दिसंबर में ही आपको प्रीमियम की <clears throat> फर्स्ट प्रीमियम की रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। उसके बाद डिक्लेयर करने के बाद आपको पता है मेंस की एग्जाम होती है और मेंस की एग्जाम के लिए बहुत कम दिए हैं उन्होंने, पंद्रह दिन ही दिया है। देखो दिसंबर में ही सेकेंड वीक या थर्ड वीक में मेंस की एग्जाम हो सकती है, ठीक है। मतलब आप मेंस का हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो उसका एग्जाम भी दिसंबर में होगा, तो मान मान लीजिए कि दिसंबर के लास्ट लास्ट एंडिंग में हो जाए, ठीक है। उसके बाद <clears throat> मेंस की एग्जाम डिक्लेयर हो जाएगी, आपका रिजल्ट मेंस का डिक्लेयर होगा जनवरी में, स्टार्टिंग में ही डिक्लेयर हो जाएगा, सेकेंड वीक या थर्ड वीक में। आप देख सकते हो यहाँ परफेक्टली उन्होंने इंडिकेट किया, लेकिन डेट इंडिकेट नहीं किया उन्होंने, टेंटेटिव डेट दिया है, मंथ दिया है, लेकिन डेट नहीं दिया, ठीक है। तो चेंजेस हो सकता है डिपेंड ऑन द सिचुएशन, तो आप उस चीज के लिए भी आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा। देखो पूरा प्लानिंग से आप चलोगे तो डेफिनेटली आपकी एग्जाम होंगी। देखो चार महीने में या तीन महीने में आपकी जिंदगी बदल सकती है, तो उसके लिए आपको बहुत मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद देखो आपको फेब्रुआरी में आपकी फेब्रुआरी में आपकी एग्जाम होगी। एग्जाम मतलब क्या होगा, फेब्रुआरी में क्या होगा, आपकी इंटरव्यू, क्या होगा, इंटरव्यू होगा या ग्रुप डिस्कशन हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आपको पता है आपके मेरिट लिस्ट में आओगे तो डेफिनेटली आपको सिलेक्शन होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो ये बहुत बड़ा चांस है आपको एसबीआई में ज्वाइन करने का, ठीक है। देखो रेगुलर वैकेंसी में एससी में टोटल वैकेंसी है तीन सौ चौबीस, एसटी के लिए एसटी के लिए वैकेंसी है, एसटी के लिए है 162, ओबीसी के लिए है 560 और ईडब्ल्यूएस के लिए है 200 और जनरल के लिए है 810, ठीक है। मतलब टोटल वैकेंसी है पाँच सौ छप्पन, सॉरी दो हज़ार छप्पन वैकेंसी है टोटल। तो ये अच्छा है आपके लिए, है ना। और जो कैटेगरी में आता है, एससी में आता है, एसटी में आता है, ओबीसी में आता है, उनके लिए रिलैक्सेशन भी है, एज रिलैक्सेशन पाँच साल के लिए एससी के लिए है, ओबीसी के लिए तीन साल के लिए है, और जो भी डिसेबल पर्सन होंगे एससी एसटी में उनको पंद्रह साल के लिए दिया है, ओबीसी में डिसेबल जो भी पर्सन हो तो तेरह साल के लिए दिया है, और जनरल और ईडब्ल्यूएस में जो भी डिसेबल पर्सन होंगे उनके लिए दस साल के लिए दिया है, ठीक है। और एक्स सर्विस मैन के लिए, मैन के लिए वो पाँच साल के लिए दिया है। ये तो हो गया आपका कि फॉर्म कब भरा जाए, ऑनलाइन एग्ज़ाम कब है, प्री की एग्ज़ाम कब है, मेंस की एग्ज़ाम कब है, कब रिजल्ट आएगा, तो उसके बाद इंटरव्यू का रिजल्ट कब आएगा, कब कब सिलेक्शन होगा, ये सब कुछ। But important thing is that कि लास्ट टाइम में उन्होंने क्या किए थे, डिक्लेरेशन फॉर्म, आपको याद है, उन्होंने नया डिक्लेरेशन फॉर्म उन्होंने बताए थे कि हमको नया डिक्लेरेशन फॉर्म चाहिए, ठीक है। तो चाहिए तो फिर कैसे करना पड़ेगा, तो आपको पढ़ना पड़ेगा कि एग्जैक्टली वो क्या बोलना चाहते हैं, ठीक है। उसके पहले देखो, जब भी प्रीमियम की एग्जाम होती है, आपको पता होगा जो न्यू कमर्स है उनके लिए सिंगल पहला फेज में एग्जाम जो प्रीमियम के होता है वहाँ तीन सब्जेक्ट रहता है, इंग्लिश रहता है, मैथ्स रहता है, रीजनिंग रहता है, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स का रहता है, हंड्रेड क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। तीस क्वेश्चन तीस मार्क के लिए इंग्लिश रहता है, थर्टी फाइव मार्क्स के लिए क्वांट रहता है और थर्टी फाइव मार्क्स के लिए रीजनिंग रहता है। तो ये लास्ट टाइम से हिसाब से मुझे तो लगता है कि थोड़ा सा टफ करेगा और अच्छा है, टफ रहेगा तो उतना कंपटीशन भी अच्छा रहेगा और आप प्रैक्टिस करो तो डेफिनेटली उसके बाद निकलेगा, ठीक है। और मेंस के लिए देखो, मेंस के लिए आपको number of the question 155 रहेगा और 200 मार्क्स का रहेगा और तीन घंटे का पेपर है। ये एक घंटे का पेपर है और ये तीन घंटे का पेपर है। तो फर्क देखिए कितना ज़बरदस्त उन्होंने प्लान किए हैं, ठीक है। तो आप इसके लिए प्रिपरेशन करना, आपको प्री भी निकालना है, मेंस भी निकालना है और आपको इंटरव्यू भी क्रैक करना है। उसके बाद मेरिट लिस्ट लगेंगी और उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा। इतनी लंबी जर्नी है, आपको लंबी जर्नी को पाने के लिए आपको उतना ही प्रयास करना पड़ेगा, कार्यरत रहना पड़ेगा। एक दिन से कोई पीओ नहीं बनता और एक दिन से कोई रजनीकांत नहीं बनता, आपको पता ही होगा। इसलिए उसको कंटिन्यूसली मेहनत करना आपके हाथ में है। कैसा मेहनत करते हो आपको डेफिनेटली गाइडेंस किया जाएगा हमारे KCC STUDY CIRCLE में, और आपके साथ हम हमेशा है आपको हेल्प करने के लिए, ठीक है। देखो और कुछ इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, ठीक है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। जब भी आप फॉर्म भरते हो तो नोटिफिकेशन पढ़ना बहुत ज़रूरी है। विदाउट नोटिफिकेशन आप गलत भी कर सकते हो, उसका परिणाम आपको सिलेक्शन में दिखाई देगा, डेफिनेटली दिखाई देगा कि बहुत बार ऐसा हुआ है किसी किसी लड़के का रिजेक्शन भी हो चुका है। तो ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो I think so last time के हिसाब से ही इस बार भी आपके फोटो स्कैन डिक्लेरेशन होगा। तभी भी मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ कि वो एसबीआई क्या चाहते हैं। Just a second.
ये देखो, जो मैं पॉइंट आपको बताना बताना चाहता था, ये ये पॉइंट है गाइडलाइंस का। क्या हो रहा है कि आप फॉर्म भरते हो, भरने से पहले आप इसको पढ़ो। फोटोग्राफ चाहिए, सिग्नेचर चाहिए और लेफ्ट हैंड का थंब का इंप्रेशन चाहिए एंड हैंड डिक्लेरेशन चाहिए, वो भी डिजिटली फॉर्मेट में। और इनका जो हैंड डिक्लेरेशन का है फॉर्मेट वो आपको रूल एक्सिलरी टू में मिल जाएगा। तो चलते हैं अपन एक्सिलरी टू में, रूल में क्या लिखा है देख लेते हैं एक बार। देखो उन्होंने डिक्लेरेशन फॉर्मेट दिया और इस बार चेंज किया, बोला था आप ज़रूर देखना इसको, विदाउट देखे बिना, विदाउट जाने बिना फॉर्म भरना नहीं। देखो क्या बोला है डिक्लेरेशन, ये देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपका आय पुराना डिक्लेरेशन को अभी यूज नहीं होगा, अभी नया डिक्लेरेशन आया, आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ आया है यहाँ, और जो लिखा है जैसे कि वैसे आपको फिलअप करना है आपके ओन ओन हैंड राइटिंग से, और उसको स्कैन करना है। ओके, जैसे मेरा नाम है I Prankesh, date of birth dash dash dash, hereby declare and all the information submitted by me in the application form is correct, true and valid. I will present the supporting document as and when required, the signature, photograph and left hand uh, left left hand thumb impression of is of mine. तो ये जो फॉर्मेट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट के जो डिक्लेरेशन से थोड़ा अलग है और आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका इंफॉर्मेशन था, आपको मैंने एसबीआई के बारे में बता दिया हूँ, कब से स्टार्ट हो रहा, कब ख़त्म हो रहा, प्री कब है, मेंस कब है, इंटरव्यू कब है, प्री की एग्ज़ाम में क्या होता है, मेंस के एग्ज़ाम में क्या होता है, ओके, फ़ोटो कैसा कौन सा यूज़ करना है, हैंड राइटिंग क्या यूज़ करना है, इमेज कौन सी है, लेफ्ट हैंड कौन सा, ये सब कुछ आपको बता दिया है। ठीक है, तो ये आई थिंक सो आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगेगा, हेल्पफुल होगा, और आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो डेफिनेटली आप इसे शेयर, लाइक, सब्सक्राइब कर दिए कर दीजिए, बेल आइकन को दबाइए, और thank you so much, peace out.